दोस्तों ये जो बॉक्स देख रहे हो ये बड़ा ही कीमती बॉक्स है और इसे मैंने डायरेक्ट OnePlus dot in से ऑर्डर किया है। मुझे अमेज़ोन पे नहीं मिला तो क्या करता, Unboxing तो करना ही था, तो मैंने सोचा क्यों ना इसे हम वन प्लस के डायरेक्ट साइट से करें। तो ये मुझे पड़ा उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे का। और हाँ दोस्तों, ये एक रिटेल यूनिट है, जो Unboxing करने के लिए स्पेशल यूनिट आता है वो यूनिट ये नहीं है। तो आपको फ़र्क देखने को मिलेगा, क्या-क्या इसके अंदर कंटेंट है, क्या-क्या आपको सब चीज़ देखने को मिलता है और इसकी build quality, camera quality, review सब कुछ आपको इस चैनल पे आने वाला है। तो स्टे ट्यून और हाँ, लाइक करके जाना। फाइनली हमारे चैनल के ऊपर भी आ चुका है OnePlus Nord 2 5G और आज इसकी Unboxing हो रही है। और चलिए हम चाकू उठा लिए और यहाँ पे हम इस तरीके से कट लगा लेते हैं। तो ये है हमारा OnePlus Nord 2 और ये आ गया दुल्हन बाहर। तो ये हमारा मेन फ़ोन है दोस्तों। मुझे ये कलर काफ़ी अच्छा लगता है, फर्स्ट इम्प्रेशन बहुत अच्छा प्रीमियम कलर मुझे लगता है। और मेरे पास जो आईफोन है वो भी इसी कलर के अंदर मैचिंग है, तो आईफोन के साथ भी कंपैरिजन आने वाला है। तो आप इस चैनल पे बने रहिएगा। इसको हम साइड में रखते हैं और देखते हैं हमें क्या-क्या चीज़ें देखने को मिलता है। तो यहाँ पे ये इस तरीके से है और एक और बॉक्स हमें मिलता है और इस बॉक्स के अंदर क्या-क्या चीज़ें देखने को मिलता है। ओके, तो यहाँ पे हमें एक केस मिला है और ये इस बार का जो केस है वो कुछ अलग ही डिज़ाइन में है। देख रहे हैं, हाफ में ट्रांसपेरेंट, हाफ में 50% ट्रांसपेरेंट, वाइट का फिनिशिंग है। तो ये काफ़ी अच्छा भी देखने में लग रहा है। और इसके अंदर आपको कुछ यूजर मैनुअल मिलता है, ये नॉर्ड का स्टिकर, वन प्लस का स्टिकर और यहाँ पे आपका नेवर सेटल का User manual, quick start guide, red cable, USB to type C का हमारा एक केबल है जो कि आपका रेड और वाइट फिनिशिंग में दिया गया है। इसको भी हम साइड में रखते हैं। दोस्तों अभी तक का ये मेरा सबसे ज़्यादा वाट का चार्जर है, 65 वाट का फ़ोन के लिए, और वैसे तो लैपटॉप के लिए 130 वाट का चार्जर है। तो यही कुछ बॉक्स कंटेंट है दोस्तों। अब हम इन सभी को वापस से पैक कर देते हैं। यहाँ पे आपको सिम एजेक्टर मिल जाता है और इसका डिजाइन कुछ ऐसा लग रहा है, कुछ इमोजी है, ऐसा कुछ लग रहा है। पीछे की साइड आपको ग्लास पैनल है, तो यहाँ पे हम इसको भी कबाड़ लेते हैं। तो दोस्तों फाइनली हमारा OnePlus Nord 2 unbox हो चुका है और ये जो कलर है वो ब्लू कलर मुझे काफ़ी पसंद है दोस्तों। इसका एक्चुअल नाम मुझे नहीं पता, लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो पीछे का लुक है वो काफ़ी ऑसम लग रहा है। पर्सनली ये मेरा एक्सपीरियंस है। और यहाँ पे आप सभी को हम साइड ओवरव्यू दे देते हैं दोस्तों। यहाँ पे आपको साइड में वॉल्यूम अप एंड डाउन दिया गया है, स्लाइडर दिया गया है जिससे आप अपने फ़ोन को डायरेक्टली साइलेंट कर सकते हैं। यहाँ पे आपका पावर बटन है, इसे हम लॉन्ग प्रेस कर देते हैं और अपने फ़ोन को ऑन कर लेते हैं। तो यहाँ पे दिया गया है आपका SIM tray, microphone, type C का चार्जिंग पॉइंट, स्पीकर। अब हम इसे निकाल कर देखते हैं कि आपको क्या चीज़ देखने को मिलता है। आप इस्तेमाल कर सकते हैं टू नैनो सिम, एक इस साइड और एक इस साइड। तो यही है इस सिम ट्रे का कमाल। हमारा फ़ोन अनबॉक्स हो चुका है, सेटअप भी हो चुका है और यहाँ पे आप सभी को कुछ प्री इंस्टॉल्ड ऐप देखने को मिलता है। जैसे कि अगर आप यहाँ पे होम पेज पे आएँ तो यहाँ पे आप सभी को क्लोन ऐप करके एक ऑप्शन है और यहाँ पे कम्युनिटी का एक एप्लीकेशन है, आपको नेटफ्लिक्स देखने को मिलता है, रिकॉर्डर और वाई टी स्टूडियो, और यहाँ पे एक आपको जेन मोड देखने को मिलता है। तो यही कुछ प्री इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन है दोस्तों। तो ये तो मुझे पूरा का पूरा स्टॉक वाला फील दे रहा है दोस्तों कि आखिर में ये स्टॉक एंड्रॉयड है या फिर कलर ओएस है या फिर कलर ओएस या फिर प्लस ऑक्सीजन ओएस। एक्चुअल में दोस्तों colour OS plus oxygen OS आपको इसके अंदर देखने को मिलता है, लेकिन मुझे पर्सनली इसका जो फील है वो लग रहा है कि स्टॉक एंड्रॉयड वाला है। और हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इसके अंदर कोई भी आप सभी को ब्लूटवेयर यानी कि अलग से जो एड्स है वो देखने को नहीं मिलता है। तो यहाँ पे जो कॉलिंग वाला एप्लीकेशन है वो गूगल का है, मैसेजिंग वाला भी एप्लीकेशन आपका गूगल का है। दोस्तों एक साइड में है OnePlus Nord 2 का कैमरा का जो लेआउट है और दूसरा यहाँ पे आप मिला सकते हैं गूगल pixel 4a से। दोनों का काफ़ी सेम मिलता जुलता है, दोनों में सेम ऑप्शन दिए गए हैं। अगर आप यहाँ पे मोड्स में जाए तो कुछ और मोड्स यहाँ पे दिए गए हैं और यहाँ पे आपको मोर का ऑप्शन दिया जाता है जिसमें आप मोड का यूज कर सकते हैं। अब दोस्तों बात आती है कि कैमरा सैंपल, तो हम इसे बाद में चेक करेंगे, कंपेयर भी करेंगे। कुछ मेरे पास फ़ोन है, उन फ़ोन से। अब हम डायरेक्ट चलते हैं अपने फ़ोन के सेटिंग में और यहाँ पे दोस्तों वन हैंड वाला आपको यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं, देख सकते हैं इतना पे दिया गया है। इससे आपका होगा क्या कि आप आसानी से वन हैंड यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम आ गए अबाउट फ़ोन के अंदर। तो यहाँ पे आपका जो ये मेरा फ़ोन है वो रन कर रहा है डायमेंसिटी 1200 ए आई ओक्टा कोर पे, आठ जी बी का रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी का स्टोरेज, वर्जन जो है अभी आपका ऑक्सीजन ओएस का 11.3 आउट ऑफ द बॉक्स और यहाँ पे आपका एंड्रॉयड 11 पे ये फ़ोन रन कर रहा है OnePlus Nord 2 5G। बाकी कनेक्टिविटी हम बाद में चेक करेंगे जब इसमें हम सिम डालेंगे, गेम खेलकर दिखाएंगे, camera setup, camera video test, camera test one plus के साथ आपका आईफोन है, मेरे पास गूगल pixel 4a है और प्लस में यहाँ पे मेरे पास मोटोरोला है, जो कि मैं पर्सनली मोटोरोला को ज़्यादा यूज करता हूँ। तो देखेंगे दोस्तों आगे इस वीडियो के अंदर, आगे आने वाले वीडियो के अंदर कि क्या-क्या हमें और इसके टक्कर में देखने को मिलता है। ऐसे ओपनली यूज करेंगे तो काफ़ी प्रीमियम तो लगेगा ही, लेकिन ये जो बम्प है उसमें रगड़ाहट आ सकता है, स्क्रैच आ सकता है। तो यहाँ पे मैं तो कहूँगा भैया पैसे लगाए हो तो ये केस यूज करना। और हाँ, अगर आपके पास ऑलरेडी वन प्लस का फ़ोन है तो मैंने कुछ केस भी ऑर्डर किए हैं, तो आप उनके वीडियो को देखना ना भूले। तो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। क्यूआर कोड को यहाँ पे हम निकाल लेते हैं। हाँ, वीडियो को एक लाइक कर ही दीजिएगा। और ऐसे तो काफ़ी अच्छा ही लग रहा है, ग्रिप भी काफ़ी अच्छा बना दिया, पूरा कवर कर ले रहा है। तो इसका मैंने टेम्पर्ड ग्लास, बैक कवर अच्छे अच्छे मंगा के रखे हैं। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और घंटी को ऑन करना मत भूलिएगा।